गाइज हम सभी के कुछ दोस्त ऐसे भी होते हैं जो हमारा मजाक उड़ाते हैं, अपने आप को ज़्यादा स्मार्ट और होशियार समझते हैं। तो गाइज ऐसे दोस्तों के लिए आज मैं लेके आया हूं आपके लिए काफ़ी कमाल की मैजिक ट्रिक। और इस ट्रिक को अगर आप सीख लोगे, इसे सीखने के बाद जब आप अपने दोस्तों को दिखाओगे, जो दोस्त अपने आप को होशियार समझते हैं, तो आप उन दोस्तों को हैरान कर सकते हो इस मैजिक ट्रिक को दिखा के। तो सबसे पहले इस मैजिक को मैं आपको जल्दी से करके दिखा देता हूं और इसी वीडियो में ये मैजिक ट्रिक मैं आप लोगों को भी सिखाऊंगा, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहना। तो जैसा कि आप देख सकते हो, इस मैजिक को करने के लिए मेरे पास कुछ सामान है। सामान क्या है, मेरे पास एक कार्ड फ्रेम है जिसे मैंने खुद से डिजाइन करके बनाया हुआ है, और एक ये कार्ड है मेरे पास नाइन ऑफ डायमंड्स, जिसके अंदर बीचों बीच मैंने एक मोटा सा होल कर रखा है, ठीक है। इसके अलावा मेरे पास एक नट एंड बोल्ट है, ठीक है। तो चलिए मैजिक स्टार्ट करते हैं। तो गाइज मैं सबसे पहले ये मैजिक करने से पहले आपको दिखा दूं इस फ्रेम को। ये फ्रेम यहाँ पे सिंपल सा है, ठीक है। दोनों कार्ड से मैंने फेस टू फेस कार्ड्स को चिपका के इस फ्रेम को बनाया है। बीचों बीच मैंने यहाँ पे होल किया हुआ है। तो अगर इसके अंदर से हम कार्ड डालें कुछ इस तरीके से, सेंटर से मैं कार्ड को यहाँ पे अगर डालूं तो कुछ इस तरीके से ये आर पार हो जाता है, आप देख सकते हो, ठीक है। और इसके अंदर अगर मैं यहाँ पे ये जो नट है इसको डाल के कुछ इस तरीके से डाल के अगर इसमें मैं यहाँ पे नट को टाइट कर दूं तो गाइस ये जो कार्ड मैंने अंदर डाला है बीचों बीच, रेड कलर का जो कार्ड मैंने डाला है वो बाहर बिल्कुल भी नहीं आ सकता, इसके अंदर स्टक हो गया है यानी फंस गया है, ठीक है, क्योंकि मैंने यहाँ पे बोल्ट यहाँ पे लगा दिया है। तो गाइस आपको क्या करना है, अपने दोस्तों को कुछ इस तरीके से कार्ड बनाना है, ये जो फ्रेम बनाना है उसके अंदर एक कार्ड डालना है, होल करके उसे एक नट से टाइट करके दे देना है। तो इसे वो नहीं निकाल पाएंगे, कितना भी जोर लगाएं ये कार्ड नहीं निकलेगा, ठीक है। अब इसे बनाना कैसे है मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताऊंगा। आई होप कि आप इसे बना लोगे देखने के बाद से। अगर आप इसे नहीं बना पा रहे हो तो नीचे कमेंट्स मुझे कर देना, मैं आपको एक नए वीडियो में बता दूंगा कि इस फ्रेम को कैसे बनाना है, इस मैजिक ट्रिक को कैसे बनाना है। तो चलिए अभी आपको मैं बताता हूं कि कैसे आप लोग इसे बाहर कर सकते हो। आपके दोस्त इसे बाहर कर ही नहीं पाएंगे, ठीक है। ये लॉक हो चुका है इसके अंदर। मैं आपको पहले खुद बाहर करके दिखाता हूं, एक बार फिर से मैं आपको एक कार्ड निकाल के दिखा देता हूं, ठीक है। ये देखिए मैंने यहाँ पे नट को निकाल दिया, अब ये कार्ड बाहर आप यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं इसे डालता हूं अंदर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसे अंदर डाल के और इसे कर देता हूं यहाँ पे लॉक। देख सकते हो मैंने कार्ड को यहाँ पे लॉक कर दिया है बिल्कुल से। और अब इस कार्ड को मैं यहाँ पे बाहर निकालने वाला हूं, ठीक है। One two three, oh my god guys, देख सकते हो कार्ड यहाँ पे बाहर आ गया है और हमारा नट यहाँ पे लगा हुआ है। मैंने बिल्कुल भी नट को नहीं खोला है, नट मैंने टाइट किया हुआ था। तो ये मैजिक कैसे हुआ गाइस, ये मैं आपको अभी बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, मैं नट को पहले खोल लेता हूँ यहाँ से।
तो गाइस आपको करना क्या है, दो कार्ड फेस टू फेस चिपकाना है कुछ इस तरीके से, बीच में गैप आपको रखना है और यहाँ पे दो कट आपको लगा देने हैं दोनों कार्ड्स में, ठीक है। अब होता क्या है कि स्टार्टिंग में जब मैं इसे डालता हूँ, जब लोगों को मुझे देना है, अपने दोस्तों को दिखाना है इसे, तो यहाँ से बीचों बीच से मैं कार्ड के अंदर से यहाँ पे डालता हूँ, ठीक है, दोनों कार्ड्स के बीच में से, फ्रेम के बिल्कुल बीचों बीच, और यहाँ पे इसे लॉक करके दोस्तों को दे देता हूँ, तो इसे बिल्कुल भी नहीं निकाल पाएंगे। लेकिन जब मैं इसे डालता हूँ, मैं खुद इसे अनलॉक करना होता है मुझे, तो मैं क्या करता हूँ, इसे यहाँ से तो अंदर डाल देता हूँ, यहाँ से यहाँ से अंदर डाल देता हूँ, लेकिन नीचे से मैं क्या करता हूँ, इसे दिखाता हूँ आपको, यहाँ से नहीं डालता मैं इसको, मैं डालता हूँ यहाँ से कुछ इस तरीके से, ठीक है, और ये इसके अंदर से यहाँ पे चला जाता है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से रहता है और फिर मैं इस पर नट टाइट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब जब मुझे इसे निकालना है तो मैं क्या करूँगा, धीरे से ये जो कार्ड है इसको नीचे डाउन करूंगा। ये देखिए कैसे आराम से निकलेगा, ये देखिए ये आराम से गाइज यहाँ पे निकल जाता है और नट यहाँ पे लगा रह जाता है, टाइट रह जाता है। तो जो सामने देखने वाले लोग हैं वो इम्प्रेस हो जाते हैं, हैरान हो जाते हैं, अरे कैसे बाहर आ गया, कार्ड बिल्कुल हमारा सही सलामत है, ये फटा नहीं है, ठीक है। तो गाइस ये मैजिक आपको कैसा लगा प्लीज नीचे कमेंट्स में मुझे जरूर से बताएं।